Hello students, how are you? Fine? Okay. Chalo, today we will start our chapter number 38, uh, Adventurous Sports. Okay. Uh, पहले हम लोगों ने जो है वो थर्टी सेवन चैप्टर कर लिया है स्टेडियम्स इन इंडिया, बराबर है। वो सब हमारे जो है वो स्टेडियम्स के बारे में था सब कुछ, ठीक है। और फिर उसके बाद में फिल इन द ब्लैंक्स, है ना। अभी नेक्स्ट है हमारा Adventurous sports. Adventurous का मीनिंग पता है सबको? Adventurous का मतलब होता है जिसको कि आश्चर्यजनक होते हैं, जो बहुत ही डिफ़िकल्ट होते हैं, है ना। इसमें आपने देखो इतने सारे नाम लिखे आएंगे, आप चित्र देख के आप समझ सकते हो कि कौन-कौन से जो है वो बहुत ही खतरनाक खतरनाक जो खेल होते हैं, है ना। जैसे आपका हॉकी है, क्रिकेट है, ये कोई इतने खतरनाक नहीं होते हैं, बिल्कुल भी नहीं होते, है ना। हम लोग सिंपल तरीके से खेल सकते हैं उसको, लेकिन ये वाले जो होते हैं ये जो है बहुत ही खतरनाक होते हैं, बराबर है ना। तो इसमें आपको उन्हीं के बारे में पढ़ना है जिनको बोलते हैं Adventurous sports, ठीक है। तो see the pictures carefully and write the name of the sports. अब फर्स्ट वाला देखो, अब इसमें देखो ये समुद्र के अंदर है, है ना, और उसको बोलते हैं सी सर्फिंग। ये कौन सा गेम है? सी सर्फिंग। इसमें क्या होता है, ये जो देखो स्केटिंग जैसा इसमें लेके और पानी के बीच में ये लोग जाते हैं, उसमें भी मतलब कंपटीशन होती होगी या जो भी है वो उन लोगों के साथ होती है, तो it is called sea surfing, ठीक है। सेकंड वन कयाकिंग, है ना। देखो अब इसमें ये नीचे बैठ के जो है इस तरह से कर रहा है, पानी की लहरों में ही, और सब कुछ समुद्र में हो रहा है ये, तो इसकी नो कितनी प्रैक्टिस करनी पड़ती होगी। जैसे आप देखते हो क्रिकेट वगैरह का मैच होता है तो उसमें वो लोग कितनी प्रैक्टिस करते हैं, है ना, कबड्डी, क्रिकेट, वॉलीबॉल, बैडमिंटन, है ना। तो इन सब के लिए भी जो है वो कंपटीशन होती है, या फिर शौक भी होते हैं बहुत सारे लोगों को इस तरीके का करने के। कंपटीशन तो होती है या नहीं भी होती है, लेकिन ये शौक भी होते हैं, बराबर है ना। हॉबीज़ होती हैं एडवेंचरस गेम खेलने की कई लोगों की, बराबर है ना। तो वो कौन लोग कर सकते हैं जो बिल्कुल भी किसी चीज़ ऊपर ऊंचाई से डरते नहीं हैं, या कोई भी खतरे वाली चीज़ हो उससे डरते नहीं हैं, उसके लिए बहुत डेयरिंग की ज़रूरत होती है, बराबर है। उसको उसी को बोलते हैं Adventurous sports, ठीक है। कर सकते हैं ऐसे प्रैक्टिस हो तो कर ही सकते हैं ना, इसमें माउंटेनियरिंग वगैरह है वो भी सीखें तो हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। तो ये कयाकिंग ये वाला है। थर्ड वन है स्कीइंग। स्कीइंग देखो ये जो स्केटिंग करते हैं उस टाइप से है, एक लंबे जो ये होते हैं ये पाँव में बांध देते हैं नीचे, और फिर वो बर्फ़ के जो पहाड़ होते हैं उस पर से ये लोग नीचे आते हैं स्केटिंग करते हुए, उसको बोलते हैं स्कीइंग। फोर्थ वन है माउंटेनियरिंग। माउंटेनियरिंग समझते हो? माउंटेनियरिंग का मतलब होता है पहाड़ पर चढ़ना। जैसे आप लोगों ने उसे मैंने समझाया था कि सबसे पहले जो है वो तेनजिंग हिलेरी जो है एवरेस्ट पे पहुंचे थे, बराबर है, बताया था ना, नेपाल के एडमंड हिलेरी न्यूजीलैंड का था जो, वो पहुंचे थे। तो वो लोग माउंटेनियरिंग करते हैं, बर्फ़ के पहाड़ के ऊपर चढ़ते हैं। तो पहाड़ के ऊपर कैसे चढ़ेंगे वो लोग? ऑक्सीजन सिलेंडर साथ में लेके जाते हैं, दूसरा क्या करते हैं, ऑक्सीजन सिलेंडर पीछे होते हैं और फिर जो खील जो होती है ना, जैसे अपनी खिल्ली होती है जो, उसको लगाते जाते हैं हथौड़ी से और उसमें रस्सी बाँध के और फिर ऊपर चढ़ते हैं, ठीक है? उसको बोलते हैं माउंटेनरिंग। तो इसके लिए जो है वो क्या ये होते हैं, सेंटर होते हैं, इंस्टीट्यूशन होते हैं, वहाँ पर हमको जो है सीखना पड़ता है, वहाँ पर नाम लिखवाना पड़ता है, फिर माउंटेनरिंग सीखना पड़ता है, उसके बाद फिर हम लोग कर सकते हैं माउंटेनरिंग। ऐसा नहीं कि भाई, और उसके लिए बहुत डेयरिंग की ज़रूरत होती है। मान लो आप ऊंचाई तक पहुँच गए और आप नीचे देख के डर रहे हो तो फिर आप आगे नहीं बढ़ सकते, बराबर है? तो इसको क्या बोलेंगे? माउंटेनरिंग, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखो स्काई डाइविंग। ये गेम आपने देखा होगा, ऊपर से जो है वो लोग ये करते हैं, एक साथ जो है वो गिरते हैं और उन लोगों के पास में पैराशूट भी होता है इनके साथ में, तो पैराशूट से वो लोग कहीं पर भी नीचे गिर जाते हैं, स्काई से डाइविंग करते हैं, नीचे नीचे गिरते हैं, बराबर है ना। पहले चले जाते हैं प्लेन में, किसी प्लेन में ही जाते हैं, हेलीकॉप्टर में किसमें, और फिर वहाँ से जो है वो लोग नीचे गिरते हैं। अब इसमें देखो आज छः सात लोग एक साथ जो है वो जंप करते हैं, डाई लगाते हैं वहाँ से, और एक दूसरे का हाथ पकड़ के जो है वो कब तक इसके साथ में रहते हैं, बराबर है। ये भी एक प्रकार की हॉबी है, है ना। तो इस तरीके ये भी बहुत ही ज़्यादा डेंजरस जो है होता है। और उसके बाद में फिर वो लोग नीचे गिरते हैं, उसको पैरा जंपिंग सिखाते हैं ना जिन लोगों को हेलीकॉप्टर वगैरह, ये जैसे सैनिकों को आप देखते हो तो ये वाले एयरफोर्स वाले होते हैं तो उनको तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे से सिखाते हैं, क्योंकि कोई भी खतरा उनको होता है तो वो लोग जो है सीधे वहाँ से जहाज़ में से कूद जाते हैं नीचे, उनको पैरा जंपिंग आती है, पैराशूट ये होता है, नीचे जाके वो छतरी खुल जाती है तो और उनकी जान बच जाती है, है ना। तो उसी टाइप का है ये। तो ये लोग क्या है, चारों पांचों लोग जो एक दूसरे का हाथ पकड़े हुए हैं, बराबर है, जो ऊपर से नीचे जो है हेलीकॉप्टर या इसमें एरोप्लेन में से कूदे हैं। आ गया समझ में। फिर नेक्स्ट है रोडियो, है ना। अब ये वाला होता है हॉर्स के ऊपर है, है ना, उस हिसाब से जो है हॉर्स के ऊपर ये करके खेलते हैं। नेक्स्ट है हमारा बंजी जंपिंग। बंजी जंपिंग का तो नाम सुना होगा सबने, ठीक है ना। बंजी जंपिंग में क्या होता है, ऊपर बहुत ऊपर होता है पहाड़ के ऊपर, मतलब कई मीटर नीचे गहराई खाई में होता है, वैली पता है ना, वैली जैसी होती है, वैली वैली टाइप का। तो उसमें ये लोग जो है देखो एक आपको डोरी दिख रही होगी पीछे बंधी हुई है ना, और पीछे जो है पूरा बेल्ट वगैरह से हमको बाँध देते हैं, बराबर है। और फिर दोनों हाथ हम लोग इस तरह से खोल देते हैं और वो लोग ऊपर से हमको जंप करना होता है। तो जितनी बड़ी रस्सी होती है, बहुत बहुत नीचे तक की रस्सी होती है, कई मीटर लंबी जो है ये रोप होती है, और हम लोग उससे बंधे रहते हैं, हम लोग गिरते नहीं हैं नीचे, खाली बंधे रहते हैं हम लोग। फिर बाद में हम लोग आ सकते हैं ऊपर, या फिर हमको नीचे से वो लोग ले लेते हैं, लेकिन ऊपर से नीचे गिरना वो खास होता है, तो उसको बोलते हैं बंजी जंपिंग। आ गया समझ में? या आप लोगों ने टीवी में भी देखा होगा, या ये तो काफ़ी फेमस है ये वाला। फिर नेक्स्ट है रॉक क्लाइंबिंग। तो रॉक क्लाइंबिंग कौन सा होता है? ये लोग बस वही पहाड़ों पे चढ़ रहे हैं, चट्टान पे चढ़ रहे हैं। अब इसमें ये लोग भी इसी तरह से जो है वो पैर जमाते हैं जहाँ पर चट्टान में जगह मिलती है और उसके बाद जो है आगे बढ़ते जाते हैं। आ गया समझ में सबको? तो Adventurous sports कौन कौन से हुए? ये आपको टू नेम्स ऑफ ईच जो एक क्वेश्चन आता है जीके में, उसमें ये आपको आता है नाम लिखने के लिए, तो आपको सिंपल वाले नेम याद रख लेने का, ठीक है ना। सी सर्फिंग, फिर उसके बाद एक कायाकिंग, स्कीकिंग, फिर माउंटेनरिंग, स्काई डाइविंग, है ना। फिर उसके बाद है रोडियो, बंजी जंपिंग और रॉक क्लाइंबिंग, ठीक है। ये, ये सब क्या कहलाएँगे? Adventurous sports, ठीक है। आ गया समझ में? अब नेक्स्ट देखो, have you ever participate in any of the adventurous sports. उसने क्या पूछा है कि आपने किसी Adventurous sports में पार्ट लिया है, give an account of that, तो आपको उसके बारे में बताना है। अथवा which adventurous sports would you like to participate in. अब इसमें से आपको कौन सा अच्छा लग रहा है, आप किसमें पार्टिसिपेट करना चाहते हो और क्यों करना चाहते हो, गिव रीज़न। तो आपको यहाँ पर कोई भी फाइव सेंटेंस में आपको रीज़न देना है कि आपको कौन सा अच्छा लगता है इसमें से और क्यों अच्छा लगता है। जैसे आपको माउंटेनियरिंग अच्छा लगता है तो आपको माउंटेनियरिंग क्यों अच्छा लगता है, because it's my hobby, ऐसा करके लिख सकते हो आप। पाँच सेंटेंस आपको इसके अंदर लिखना है, बराबर है। तो यहाँ पर जो जगह खाली है वहाँ पे आपको पाँच सेंटेंस लिखना है। अब ये वाला चैप्टर जो है आपको किस तरीके से लिखना है वो मैं बताती हूँ सी डब्ल्यू में। Chapter number thirty eight adventurous sports, बस उसके बाद one number one two three four five six seven eight, बस एट के नाम लिख देने का, हो गया सी डब्ल्यू। इतना ही करना है बस। ये वाली एक्सरसाइज नहीं करना है, ये तो खाली कहाँ पे करना है हमको, वर्कबुक में ही करना है, सेकंड वाली, ठीक है। खाली इतना ही आपको जो है, जितने नाम है उतने ही नाम आपको लर्न करना है और उतने ही नाम आपको लिखना है, ठीक है। आ गया समझ में सबको? चलो अब नेक्स्ट में हम लोग फिर से मिलेंगे। Okay, bye.